200 कंट्रीज, सवा दो सौ लैंग्वेजेस, चार हजार तीन सौ रिलीजन्स यानी धर्म, चौदह हजार लड़ाई और साढ़े बारह हजार लड़ाई सिर्फ धर्म पर। एक और आंकड़ा बताता हूं मैं आपको, 140 क्रिश्चियन कंट्रीज है, 59 कंट्रीज मुस्लिम कंट्रीज है, दो है हिंदू कंट्रीज। ये सब मैं क्यों बोल रहा हूं? मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस बार 15 अगस्त आएगा और 15 अगस्त आएगा वो अलग होगा, कोविड के लिए नहीं, इसलिए क्योंकि इस बार हमें अलग करना पड़ेगा। जो बात आप और मैं जानते हैं ये हम अच्छी तरह निभाते नहीं हैं। ऑफिस में दो घंटे के लिए हम घर से जब निकल कर जाएंगे और उस झंडे को करेंगे, तब इस बात का ज्ञान रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा कि हिंदुस्तान और नेपाल जिसका हर्ष आप देख रहे हैं वो कहां जा रहा है। हिंदुस्तान को अगर बचाना है तो आप और हमको सबको मिलकर एक चीज तो करना है, और वो क्या करना है मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहा हूं कि हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान विकास तो कर रहा है, हिंदुस्तानी विकास भी कर रहे हैं। ये अच्छी बात है कि हिंदुस्तानी हर जगह पहुंचे हैं, चाहे फिर वो साउथ अफ्रीका क्यों ना हो, कॉन्टिनेंट की बात कर रहा हूं, यूएस क्यों ना हो, यूरोप क्यों ना हो, ऑस्ट्रेलिया क्यों ना हो, एशिया क्यों ना हो, ऐसा कौन सा देश है जहां पर हिंदुस्तानी नहीं है? लेकिन हिंदुस्तान की पहचान उनसे हमें मिलती है। आज तमाम ये जो दोस्त मेरे वहां पर बैठे हैं उनसे जब मैं बात करता हूं तो मेरे को बड़ा गुस्सा आता है। आज मेरी आवाज भी चढ़ी है, आज थोड़ा सा क्रोध भी अंदर में, आक्रोश है मेरे मन में, क्योंकि आजादी के बाद में इतना कुछ हो गया है, इतने सारे देश बदले हैं, लेकिन मेरा देश बदल नहीं रहा क्योंकि उसके लोग नहीं बदल रहे हैं। ये जितने भी लोग यहां हमें देखते हैं उनको हिंदुस्तान पे फक्र है, बट वो कहते हैं कि तीन बात ऐसी है। लगभग सभी दोस्तों ने ये तीन बातों को एग्री किया है। उन्होंने कहा है कि ऐसी तीन बात है जो हिंदुस्तानी को, हिंदुस्तान को नीचे कर रहा है। अगर सुनने को तैयार है ये कटाक्ष तो मैं आपके समक्ष रखना चाहता हूं कि सबसे पहला, यही मेरी ट्रायंगल थ्योरी है जिसके विषय में मैं आज आपसे बोलने चाह रहा हूं और इतनी आवाज में बात कर रहा हूं, क्योंकि ये हिंदुस्तान जितना आपका प्यारा है ना उतना मेरा भी है। लगता मेरे को भी बुरा है। सुधार करने के लिए ये तीन बातें मैं आप तक बता रहा हूं। ये तमाम जितने भी दोस्तों से बात कर रहा था मैं, उन्होंने कहा तीन बातें। पहली बात कि आप जितने हिंदुस्तानी हैं आपको आपके मातृभूमि से, आपको मिट्टी से प्यार नहीं है। और वो इसलिए कहते हैं क्योंकि जापान इसमें आ जाता है, इजराइल आ जाता है, इन पे तमाम अटैक हुए हैं। एक पर तो न्यूक्लियर अटैक हुआ है जापान, और जिसने किया है यूएस। आज यूएस जापान से सब कुछ खरीदता है लेकिन जापान कुछ नहीं खरीदता है। इजराइल सब आज वर्ल्ड उन्हें देखती है कि वहां पर सब कुछ विकसित है। एक डेजर्ट के एरिया में उन्होंने ग्रीन प्लांटेशन किया है, ग्रीन रेवोल्यूशन लाया है। लेकिन सबसे बड़ी बात इजराइल की ये नहीं है, वो आईटी में सेकंड बिगेस्ट कंट्री है यूएस के बाद। एक छोटा सा देश इतना कुछ कर सकता है। हमें अपने मिट्टी से प्यार अगर होता तो हम इस देश को छोड़कर बाहर देशों में जाकर अपनी सिक्योरिटी और अपना फेमस, अपनी पॉपुलैरिटी नहीं ढूंढते।
कहीं ना कहीं हमें अपने मिट्टी से जुड़े रहना है, उसे प्यार करना है, उसे धक्का नहीं देना है। उसको अगर कहीं आपको लगता है कि एक छोटा सा पौधा भी तोड़ा जा रहा है तो आपको रोकना है। अगर कोई गंदगी फैला रहा है उसे भी रोकना है। शुरुआत वहां से कर सकते हैं आप। आपकी मिट्टी से प्यार है जो मातृभूमि मां कहते हैं आप उसे, जैसे जिस तरह से आप मां की गाली नहीं सहन कर सकते, वैसे अपनी मातृभूमि पे कोई भी कीचड़ उछाले ये भी नहीं सहना चाहिए आपने। दूसरा, आपको ये बता दूं कि वो कहते हैं कि मातृभूमि और मिट्टी से प्यार कितना है। आप कहते हैं कि आपका देश अनेकता में एकता रखता है, कई भाषाएं आपकी, एक भाषा तो बोलिए, विकास की भाषा तो बोलिए, विकास की दिशा में बात तो कीजिए, विकास की दिशा में चलिए तो सही है, वो भाषा कहाँ है आपकी? हम कहते हैं कि हमारी भाषाएं कई है, हमारे धर्म कई है। आज नैतिकता अगर हमारा धर्म हो जाए तो हम शायद वैल्यूज अगर हमारे सिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट हो जाए, ना कि हमारा धर्म पहले, तो इस हिंदुस्तान की पहचान ही कुछ और होती है। एक अखंड भारत का निर्माण या इसकी कल्पना करना किसी हमारे महाअनुभवों ने सोचा था, उन्होंने लड़ाई दी, अपनी जान दी इस देश के लिए। और आज हम किस तरह से इस मातृभूमि से प्यार करते हैं, भाषाओं में बढ़ गए हैं, धर्मों में बढ़ गए हैं। एक भाषा होना चाहिए हमारी, वो, वो है राष्ट्रभाषा। मैं हिंदी इस भाषा के विषय में नहीं बोल रहा हूं, मैं राष्ट्रीयता की भाषा की बात कर रहा हूं। तीसरा विषय, जी हां, तीसरा विषय यह है कि आज हम बेईमान इस नाम से जाने जाते हैं, हिंदुस्तानी नहीं बेईमान। वो कहते हैं कि एक हिंदुस्तानी पे विश्वास करना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि आप, आप देखिए, अमेरिका में चोरी का माल बिकता नहीं है। क्यों? क्योंकि चोरी का माल बिकता नहीं है, इसलिए चोरी भी नहीं होती है। घूस देने वाला कहता है कि घूस लेना वाला तैयार है। मैं कहता हूं कि घूस ले नहीं तो देने वाला कभी देता ही नहीं या देगा भी नहीं। मैं कहता हूं कि आप अपने बेसिक में देख लीजिए, आप अनाज, दूध, आप किसी भी चीज में देखिए, मिलावट ही मिलावट है, मिलावट हो रही है, रिश्वतें ले ली जा रही है। हर एक चीज जो अपने हमें अपने नैतिकता से, मूल धर्म से करना चाहिए, उसके लिए हम पैसे ले रहे हैं। मैंने एक नाना पाटेकर का डायलॉग याद आता है जिसमें उस, उन्होंने एक पिक्चर में कहा था कि सौ में से नब्बे बेईमान, फिर भी मेरा भारत महान। अंदर की बात है, बाहर वाले किसे कैसे क्या देख रहे हैं, इस पे ध्यान देना है। मातृभूमि से प्यार है आपको, ध्यान रखिए अपने मातृभूमि का। एक एक जगह से शुरू होगी वो, हर एक इंसान से शुरू होगी वो। यदि आपको लगता है कि आपको मातृभूमि से, आपकी मिट्टी से प्यार है, तो वहां से शुरू कीजिए, उसे गंदा मत कीजिए। भाषा, भाषा आपकी जो भी हो, मैं तो ये कहता हूं कि अगर आप, आप कोई भी भाषी हो, कम से कम राष्ट्रीयता आपके भाषा में छलकना चाहिए। तीसरा, बेईमान, इसकी पहचान हिंदुस्तान नहीं है। अगर ये है तो इसे आप इसे रोकिए, इसे तुरंत खत्म कीजिए। कहीं ना कहीं ये तीन बातों का मूल्य हम चुका रहे हैं, तभी तो हम कहीं ना कहीं पीछे हैं। आपको फक्र नहीं होता है कितने सारे लोग हमारे लिए जान देते हैं, दे रहे हैं सिर्फ देश के लिए। सोचिए, एक पूरा कौम है हमारा डिफेंस जो हमारे देश की रक्षा कर रहा है, और वो सिर्फ एक ही बात जानता है लेकिन हम सिविलियंस का आज सबसे बड़ा दायित्व है, एक धर्म है हमारा, और वो धर्म ये कहता है कि अपने मातृभूमि के साथ में निष्ठा निभाइए। हमारी भाषा राष्ट्रीयता की होना चाहिए और हमें बेईमानी बंद करना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर उस झंडे को इस साल आप सलाम देंगे। मैं मेरी कोशिश पूरी करूंगा और हर बार करूंगा, जब तक जिंदा हूं तब तक करूंगा। जय हिंद।